Infinix Note 11s Free Fire Edition versus Realme Narzo 30 4G, then Mi 11 Lite, and last one is Infinix Note 11. Charging test 0 to 100%. तो गाइस आज मैं स्पेशली इन चारों ही स्मार्टफोन्स का एक कंपैरिजन बेसिस पे CHARGING TEST का टॉपिक कवर करने वाला हूँ। तो फर्स्ट नंबर पे है infinix Note 11s, second है Realme Narzo 30 4G, then third number पे है Mi 11 Lite और लास्ट है इन्फिनिक्स का Note 11। ये चारों ही स्मार्टफोन को कंपैरिजन बेसिस पे CHARGING TEST करने का जो रीज़न ये है because इन चा, चारों ही स्मार्टफोन्स में ऑलमोस्ट जो चार्जिंग के जो वॉट्स आते हैं वो ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो ऐसे में अगर आप इन चारों ही स्मार्टफोन्स में से कोई एक स्मार्टफोन परचेस करने का सोच रहे हो तो आपका जो डाउट है वो यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, स्पेशली चार्जिंग स्पीड को लेकर, because ये ओनली फॉर चार्जिंग स्पीड का टॉपिक है। वैसे मैंने infinix Note 11 और infinix Note 11s इन दोनों ही स्मार्टफोन्स को लेकर कंपैरिजन बेसिस पे CHARGING TEST का टॉपिक कवर किया है, लेकिन Realme Narzo 30 और Mi 11 Lite के साथ में कंपेयर करके इन दोनों ही स्मार्टफोन्स का कंपैरिजन बेसिस पे CHARGING TEST का टॉपिक कवर नहीं किया। तो आज का जो टॉपिक है इंटरेस्टिंग होगा और लास्ट वाले से भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होगा। तो सबसे पहले जो infinix Note 11s है, ये जो स्मार्टफोन है ये सोलह हज़ार रुपये का स्मार्टफोन है, और जो सेकंड है Realme Narzo 30 4G है, ये है चौदह हज़ार रुपये का स्मार्टफोन है। जो Mi 11 Lite है ये है बाईस हज़ार रुपये का स्मार्टफोन, और जो लास्ट में है infinix Note 11 ये है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये का स्मार्टफोन। तो ये जो चारों स्मार्टफोन्स है जिनमें से जो फर्स्ट Note 11s है इसमें है एट जी बी का रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज। सेकंड है Realme Narzo 30 4G, इसमें है फोर जी बी का रैम और सिक्सटी फोर जी बी का storage. Then the third number पे है Mi 11 Lite, इसमें है सिक्स जी बी का रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज। जो लास्ट में है infinix Note 11, इसमें है four G B RAM plus sixty four G B storage. Then इसके बाद है वॉट्स की कैपेसिटी। तो जो infinix Note 11 है, इस जो infinix Note 11s है इसमें आता है फाइव थाउजेंड एम एच का battery. Realme Narzo 30 4G में आता है फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी। Mi 11 Lite में आता है four thousand three hundred fifty M H का बैटरी, और जो लास्ट में है infinix Note 11 इसमें है फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी। तो ये जो चार्जर है फर्स्ट वाला, ये थर्टी थ्री वॉट्स का चार्जर जो infinix Note 11s का है। ये वाला जो चार्जर है ये है Realme Narzo 30 4G का चार्जर।
एंड जो थर्ड वाला है ये वाला चार्जर, ये है इस Mi 11 Lite का चार्जर। Then finally है infinix Note 11, ये जो चार्जर है ये इस Note 11 का है। अब यहाँ पर इन चारों ही स्मार्टफोन्स में से जो ज़्यादा बेसिकली जो चार्जर हैवी है वो Realme Narzo 30 4G का है। अब यहाँ पर बात करते हैं वॉट की, तो जो Note 11S है, infinix Note 11S, इसमें है 33 वॉट का चार्जर। Realme Narzo 30 4G में आता है 30 वॉट्स का चार्जर, Mi 11 Lite में आता है 33 वॉट का चार्जर और infinix Note 11 में आता है 33 वॉट का चार्जर। सो now अभी यहाँ पर इन चार, चारों ही स्मार्टफोन्स पूरी तरीके से ज़ीरो है, चारों स्मार्टफोन्स में 1% का भी चार्जिंग यहाँ पर नहीं है। तो लेट्स अभी चेक करते हैं इन चारों ही स्मार्टफोन्स में से कौन सा स्मार्टफोन सबसे पहले चार्ज होता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा और एक तरीके से मैं भी ज़रा श्योर नहीं हूँ कि चारों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन सबसे पहले चार्ज होता है। सो लेट्स चेकआउट करते हैं वन बाय वन सारे स्मार्टफोन्स को और देखते हैं एग्जैक्टली कौन सा स्मार्टफोन सबसे पहले विन करता है और कौन सा स्मार्टफोन सबसे लास्ट में आता है। तो यहाँ पर जो डिफरेंस होगा वो होगा 30 मिनट्स का। थर्टी थर्टी मिनट्स में आएंगे और चेक करेंगे कि इन चारों स्मार्टफोन्स में एग्जैक्टली कितना स्पीड है और कितना टाइम ये लोग कंज्यूम करते हैं। तो एक्टिविटी को ट्रैक करने के लिए साथ में यहाँ पे मैं टाइमर भी सेट करूँगा जिससे कि आप ईजिली तरीके से एक्टिविटी को ट्रैक कर पाएँ। तो अभी डायरेक्टली 30 मिनट्स के बाद आते हैं और चेक करते हैं 30 मिनट्स में चारों ही स्मार्टफोन्स 0 टू कितना परसेंट चार्ज होते हैं। सो now guys यहाँ पर अभी टोटली 30 मिनट्स पूरे के पूरे एग्जैक्टली कंप्लीट होने आ चुके हैं और लास्ट 30 मिनट्स से Infinix Note 11S, Realme Narzo 30 4G, Mi 11 Lite और Infinix Note 11 ये चारों ही smartphones continuously non stop basis पे चार्जिंग पे है। तो जब स्टार्टिंग किया था मैंने चारों स्मार्टफोन्स में चार्जिंग का टेस्ट, तो ये पूरा का पूरा ज़ीरो थे। तो अब यहाँ पे चेक करते हैं कि 30 मिनट्स में ये चारों ही स्मार्टफोन्स कितना परसेंट चार्ज हुए हैं। सो लेट्स चेकआउट करते हैं वन बाय वन। तो फर्स्ट यहाँ पे चेक करते हैं इस infinix Note 11S। तो infinix Note 11S का जो करंट बैटरी स्टेटस है it's 52% in last 30 minutes. Realme Narzo 30 4G का करंट बैटरी स्टेटस है 58% 30 मिनट्स में। Mi 11 Lite का करंट बैटरी स्टेटस है it's 62% in 30 minutes, not bad. और फाइनली आता है infinix Note 11, इसका करंट बैटरी स्टेटस है it's 54% in last 30 minutes. तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा फास्टली जो चार्ज स्मार्टफोन चार्ज हो रहा है वो है Mi 11 Lite। और जो infinix Note 11 और infinix Note 11S है, ये दोनों स्मार्टफोन्स ऑलमोस्ट सेम स्पीड पे चार्ज हो रहे हैं, Note 11 और Note 11S। तो पहले नंबर पे जो फास्टर अभी है Mi 11 Lite है, देन उसके बाद Realme Narzo 34G, then उसके बाद infinix Note 11 और infinix Note 11S। तो अभी भी लेकिन ये फाइनल स्टेज नहीं है, अभी भी इस चारों स्मार्टफोन्स में चार्जिंग को कंटिन्यू रखूंगा जब तक ये स्मार्टफोन्स पूरे के पूरे 100% कंप्लीट ना हो जाए। तो फिर से यहाँ पे 30 मिनट्स का डिफरेंस लेते हैं और चेक करते हैं 30 मिनट्स के बाद, यानी कि अभी से ठीक और नेक्स्ट 30 मिनट्स के बाद ये स्मार्टफोन कितना परसेंट चार्ज होते हैं। So let's get back after 30 minutes. So now first यहाँ पे चेक करते हैं infinix Note 11S। तो ये जो स्मार्टफोन चार्ज हुआ है 89% वन आवर में। Realme Narzo 34G का जो करंट बैटरी स्टेटस है इट्स 97, यानी कि ये भी ऑलमोस्ट 100% चार्ज हो चुका है जस्ट कुछ मिनट्स में ही। That's it. अब उसके बाद बारी है Mi 11 Lite। तो Mi 11 Lite ये जो स्मार्टफोन है पूरा का पूरा 100% चार्ज हो चुका है। एंड देन फाइनली है infinix Note 11 और इसका जो करंट बैटरी स्टेटस है इट्स 92%, यानी कि infinix Note 11 और infinix Note 11S ये दोनों भी स्मार्टफोन्स अभी भी लास्ट के 9 और 10% रिमेनिंग हैं। तो इन दोनों स्मार्टफोन्स का चार्जिंग मैं अभी कंटिन्यू रखने वाला हूँ। लेकिन जो हमारे नेक्स्ट वाले स्मार्टफोन्स है which is Mi 11 Lite और Realme Narzo 34G, ये दोनों ही स्मार्टफोन्स वन आवर में पूरे का पूरा 100% चार्ज हो चुके हैं। ऑब्वियसली बात है बिकॉज ये दोनों ही स्मार्टफोन्स में, अ, वॉट्स फास्टर आते हैं, 33 वॉट्स Mi 11 Lite में और Realme Narzo 34G में 30 वॉट्स। बट फिर भी दोनों स्मार्टफोन्स सेम स्पीड पे चार्ज हो गए, बट जो डिफरेंस था वो 2 मिनट का डिफरेंस था, बट फिर भी दोनों स्मार्टफोन्स सेम स्पीड पे चार्ज हो गए वन आवर में फुली 100%। तो अभी Mi 11 Lite और Realme Narzo 34G को साइड में रखा हूँ मैंने। अभी सिर्फ हम infinix Note 11 और infinix Note 11S इन दोनों ही स्मार्टफोन्स को चार्जिंग पे कंटिन्यू रखेंगे और चेक करते हैं कि ये दोनों ही स्मार्टफोन्स एग्जैक्टली कितना और एडिशनली टाइम कंज्यूम करते हैं पूरा का पूरा 100% चार्ज होने के लिए। सो लेट्स कंटिन्यू करते हैं और यहाँ पर अभी कुछ टाइम पीरियड के बाद आते हैं और चेक करते हैं दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन सबसे पहले चार्ज होता है। सो गाइस यहाँ पर अभी टोटली 10 मिनट्स कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि 1 आवर 10 मिनट्स टोटली कंप्लीट हो चुके हैं। और जो infinix Note 11S है ये स्मार्टफोन पूरा का पूरा 100% चार्ज हो चुका है। और जो infinix Note 11 है ये अभी भी लास्ट का 4% रिमेनिंग है, जबकि दोनों ही स्मार्टफोन्स में सेम चार्जर आते हैं 33 वॉट्स के। लेकिन फिर भी मैंने मोस्टली केसेस में और भी मेरे अदर वीडियोस में भी नोटिस किया है कि Note 11S पहले चार्ज हो जाता है as compare to this Note 11।
जस्ट बिकॉज ऑफ दोनों स्मार्टफोन्स में ऑलमोस्ट आपको सेम वॉट्स के चार्जर देखने मिलते हैं। तो जो स्पीड है क्विक चार्जिंग का वो आपको Note 11s में फास्टर मिलेगा, because Note 11s में एक तरीके से जो रैम का जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा है, तो ज़्यादा स्मूथ है, तो ऐसे में Note 11s जल्दी चार्ज हो जाता है as compare to Note 11। तो अभी यहाँ पर जो Note 11s है उसका मैंने चार्जिंग स्टॉप कर दिया है। अभी सिर्फ और सिर्फ हम infinix Note 11 को चार्जिंग पे कंटिन्यू रखेंगे और चेक करते हैं कि जो स्मार्टफोन है 0 टू 100% चार्ज होने के लिए कितना टाइम और कंज्यूम करता है, यानी कि 0 टू नहीं लास्ट का 4% चार्ज होने के लिए कितना टाइम कंज्यूम करता है। सो नाउ अभी जस्ट हम वापस 15 मिनट के बाद रिटर्न आए, यानी कि टोटली 1 आवर 25 मिनट्स पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है और infinix Note 11 ये भी ऑलमोस्ट चार्ज होने आ चुका है, ओनली जस्ट लास्ट का 1% रिमेनिंग है, बट फिर भी अभी भी 1% बाकी है भैया। तो अभी चेक करते हैं कि लास्ट का और पूरा 100% यानी कि लास्ट का 1% कंप्लीट करने के लिए और ये कितना टाइम कंज्यूम करता है। So let's wait here for little moment and check it out. So कुछ टाइम पीरियड के बाद रिटर्न आते हैं और चेक करते हैं ये 100% और कंप्लीट होने के लिए कितना टाइम लेता है।
सो गाइस यहाँ पर अभी टोटली 5 मिनट्स कंप्लीट हो चुके हैं और जो infinix Note 11 है, ये जो स्मार्टफोन है ये पूरा का पूरा 100% चार्ज हो चुका है। That's is all about. तो ज़्यादा जो सबसे पहले जो स्मार्टफोन चार्ज हुआ है वो Mi 11 Lite है और जो लास्ट में सबसे पहले चार्ज हुआ है वो है infinix Note 11। और ये सिर्फ इसी टॉपिक में नहीं, मैंने और भी टॉपिक्स कवर किए हैं CHARGING TEST को लेकर infinix Note 11 के साथ में, उसमें भी Note 11 Note 11s के कंपेयर में थोड़ा लेट ही चार्ज होता है। तो जो भी है लाइफ है, that's is all about.
So guys ये था इस infinix Note 11s versus Realme Narzo 30 4G versus Mi 11 Lite versus Infinix Note 11 का एक कंपैरिजन बेसिस पे CHARGING TEST का टॉपिक 0 टू 100%, जिसमें से जो सबसे पहले जो चार्ज हुआ है वो है Mi 11 Lite, सेकेंड नंबर पे Realme Narzo 30 4G। वैसे दोनों स्मार्टफोन सेम चार्ज पे चार्ज हुए हैं एंड इसके बाद Infinix Note 11s, then finally Infinix Note 11 charge हुआ है। तो तो उसके बाद यहाँ पर अभी सबसे पहले चेकआउट करते हैं इन चारों स्मार्टफोन्स ने कितना टाइम कंज्यूम किया। तो सबसे पहले जो Mi 11 Lite और Realme Narzo 30 4G, इन दोनों ही स्मार्टफोन्स, ये दोनों स्मार्टफोन वन वन आवर में पूरा 100% चार्ज हो गए थे, यानी कि 1 आवर 2 मिनट्स में 0 टू 100% चार्ज हो चुके थे। देन इसके बाद infinix Note 11, देन इसके बाद है ये जो थर्ड नंबर पे infinix Note 11s जो 1 आवर 10 मिनट्स में पूरा 0 टू 100% चार्ज हो चुका था। देन उसके बाद फाइनल था infinix Note 11 जिसने 1 आवर 30 मिनट्स का टाइम ले लिया 0 टू 100% चार्ज होने के लिए यूजिंग द 33 वॉट्स का चार्जर। तो सबसे पहले नंबर पे है Mi 11 Lite और Realme Narzo 30 4G, सेकंड नंबर पे Infinix Note 11s and third number पे है infinix Note 11।
तो गाइस अगर आपको टॉपिक पसंद आया, वीडियो अच्छी लगी तो आप चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं कुछ भी अगर आपको क्वेश्चन एंड डाउट है।